आप सबका Super Concept Classes में स्वागत है और आज की इस वीडियो में आप लोगों को Class 12 Hindi Elective का very very important MCQ questions कराने वाला हूं, तो आप लोग वीडियो पर कंप्लीट बने रहें। और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं और एक एक करके हर एक क्वेश्चन को देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम लोग देखते हैं गीत गाने दो मुझे जो चैप्टर है, इसके जितने भी इंपॉर्टेंट MCQ क्वेश्चन है हर एक को सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं। देखिए हमारे जो चैप्टर है, चैप्टर का नाम है गीत गाने दो मुझे और इसके कवि का नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, याद रखिएगा। हमारे पास जो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन क्या है आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन दिया गया है कि महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हिंदी काव्य के किस वाद के विख्यात कवि है, तो ये छायावाद के कवि है, याद रखिएगा। ठीक है, छायावाद यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए, इसके बाद जो अगला प्रश्न है क्या है कि छायावाद की कवित्री में निम्न में से किसे शामिल किया जाता है, तो महादेवी वर्मा को शामिल किया जाता है। ठीक है, अगर कवित्री का बात हुआ तो, और कवि यहाँ पर हमारे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हो जाएंगे। जयशंकर प्रसाद, सुमित्रानंद पंत और महादेवी वर्मा भी हिंदी साहित्य के छायादेवी कवि या फिर कवित्री है। जयशंकर प्रसाद हो गया, सुमित्रानंद पंत, सुमित्रानंदन पंत हो गया और महादेवी वर्मा, ये सबके सब हो गए, याद रखिएगा। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कब हुआ था भाई, तो अठारह सौ अंठानवे को हुआ था, नोट डाउन कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी के पिता का क्या नाम था, तो इसके पिता का नाम था राम सहाय त्रिपाठी। क्या? राम सहाय त्रिपाठी। निराला जी ने किस समाचार पत्र का संपादन किया, तो यहाँ पर समन्वय और यहाँ पर मतवाला, यानी कि ऑप्शन नंबर एक और दो हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। निराला जी के बचपन का नाम क्या था, तो इनके बचपन का नाम था सूर्य कुमार। क्या नाम था? सूर्य कुमार इनके बचपन का नाम था। महान साहित्यकार सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का निधन किस वर्ष हुआ था, इनका जो मृत्यु हुआ था सन उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था, उन्नीस सौ इकसठ याद रखिएगा। गीत गाने दो मुझे कविता के अनुसार संसार में कैसा जहर भर गया है, तो स्वार्थ का, पूरा दुनिया स्वार्थी हो गया है। गीत गाने दो मुझे कविता का क्या उद्देश्य है, तो आशा का संचार करना। ठीक है, सबके अंदर में क्या करना, एक आशा का संचार करना। क्वेश्चन नंबर दस है हमारे पास कि पृथ्वी का तेज लुप्त होने पर क्या प्रभाव पड़ा है, तो मानव जीवन अंधकारमय हो गया है, मानव जीवन जो ये अंधकारमय हो गया है। कवि किस लिए गीत गाना चाहता है, तो वेदना को भुलाने के लिए, अपने भीतर का जो तकलीफ है, दर्द है, उसको भुलाने के लिए गीत गाना चाहता है। ठग ठाकुरों ने रात लूटी, पंक्ति में ठग ठाकुर किसका प्रतीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो पूंजीवादी व्यवस्था का, यहाँ पर पूंजीवादी व्यवस्था को यहाँ पर ठग ठाकुरों के नाम से जाना जाता है। कवि ठग ठाकुरों शब्द कहकर समाज में व्याप्त धोखेबाज लोगों की ओर संकेत कर रहा है, जो पूंजीवादी व्यवस्था में देखने को मिलता है। कोई दिक्कत नहीं है, इसको नोट करिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर तेरह, गीत गाने दो मुझे कविता में काल की संज्ञा किसे दी गई है, तो शोषण व्यवस्था को, शोषण व्यवस्था को यहाँ पर काल की संज्ञा दी गई है। गीत गाने दो मुझे कविता में कवि क्या करने का निवेदन कर रहा है, तो भाई यहाँ पर गीत गाने का, गीत गाने बोल रहा है जिससे अंदर का जो कष्ट है, दर्द, वो दूर हो जाएगा। होश छूटने से क्या आशय है, इसका मतलब होता है हार जाना, होश छूटना मतलब हार जाना। कवि ने किस प्रकार की लो को जलाने के लिए प्रेरित किया है? तो मानवता की लो, इन्होंने मानवता की लो को जलाने के लिए यहाँ पर प्रेरित किया है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या है कि वर्तमान समय में लोग एक दूसरे को किस भाव से देख रहे हैं? तो अविश्वास, मतलब किसी के ऊपर विश्वास रहा ही नहीं आजकल के टाइम में। गीत गाने तो मुझे कविता में किन मुहावरों का प्रयोग किया गया है? लो बुझना, कंठ रुकना, काल आना, सभी, यानी कि इनमें से सभी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस देख लेते हैं। क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर ये कितना था? अट्ठारह था, थोड़ा मिसप्रिंट है, खैर कोई नहीं। चलिए क्वेश्चन देखिए, ये वाला क्वेश्चन देखिए, अगला वाला क्या है? गीत गाने तथा ठग ठाकुरों में कौन सा अलंकार है? देखो भाई ध्यान से, मैंने आप लोगों को बताया था, देखिए यहाँ पर जैसे गौ है, यहाँ पर भी आपका गौ है, यहाँ पर ठ है तो यहाँ पर भी आपका ठ है, यानी गौ गौ रिपीट हो रहा है, ठ ठ रिपीट हो रहा है। जब भी इस प्रकार से कोई वर्ण मतलब कोई एक अक्षर अगर रिपीट होता है तो उसमें अनुप्रास अलंकार होगा, याद रखिएगा। मैं आपको बहुत देर से बता रहा हूँ, मतलब बहुत सारे वीडियो में भी मैंने आप लोगों को बताया है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर टू हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस देख लेते हैं क्या है। अनुप्रास अलंकार में वही बोला गया है कि इसमें एक वर्ण का बार बार यहाँ पर रिपीट होगा। यहाँ पर क्या है देखिए, यहाँ पर एक उदाहरण है जैसे मो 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 मो, ठीक है, मुदित महापति मंदिर आए, तो यहाँ पर मो मो रिपीट हो रहा है, इसलिए अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। जल उठो फिर सिंचने को पंक्ति में कौन सा अलंकार है? ठीक है, इसमें विरोधाभास। देखिए अलंकार को लेकर मैं बहुत ही जल्द एक वीडियो लाऊंगा, ठीक है, जहां पर ट्रिक से मैं आप लोगों को अलंकार बताऊंगा। विरोधाभास अलंकार में क्या होता है कि जहां दो वस्तुओं में मूलतः विरोध न होने पर भी विरोध के आभास का वर्णन किया जाए, वहां विरोधाभास अलंकार होता है। इसके बाद में उदाहरण देखो, जल उठो फिर सींचने को, यहाँ पर जल के उठने की बात कही गई है, जबकि जल की प्रकृति बहने की है, ठीक है, बहता है, ये उठता नहीं है, ये बहने का काम होता है इसका। गीत गाने तो मुझे कविता निराला जी के किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो ये जो गीत गाने तो मुझे ये हमारा अर्चना, ठीक है, अर्चना में ये संकलित है, अर्चना से ही लिया गया है। हाथ में जो कुछ मूल्यवान था वह कौन लूटता जा रहा है? तो ठग ठाकुर, मतलब जो पूंजीवादी, ठीक है, जो पूंजीपति जो है वही यहाँ पर लूट रहे हैं। गीत गाने तो मुझे कविता में किस भाषा का प्रयोग हुआ है? तो इसमें खड़ी बोली भाषा का प्रयोग हुआ है। गीत गाने तो मुझे कविता में कवि का क्या संदेश, कवि क्या संदेश देना चाहता है? तो निराशा में आशा का संचार करना चाहता है, ये निराशा में आशा का संचार करना चाहता है। आज का कबूतर अच्छा है कल के मोर से का क्या अर्थ है? तो यहाँ पर इसका अर्थ हो जाएगा कि वर्तमान भविष्य से ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये हो जाएगा हमारा इसका आंसर। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब अगले चैप्टर के क्वेश्चन को देख लेते हैं। यहाँ पर हमारा जो अगला चैप्टर है सरोज स्मृति, और ये जो सरोज स्मृति है, ठीक है, इसके भी लेखक का नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। देखिए सरोज स्मृति कविता के कवि का नाम क्या है भाई? तो यहाँ पर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला हो जाएगा। निम्नांकित में क्या सरोज के विवाह की विशेषता नहीं है? तो सरोज का विवाह में किसी भी प्रकार कोई चमक दमक नहीं था, नॉर्मल उसका विवाह हुआ था। तो दो का सही उत्तर यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन कि माँ की मृत्यु उपरांत सरोज का जीवन किसकी स्नेहमयी गोद में बीता? तो नानी की। यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक हमारा बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, नानी की यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चार, एक कवि को बसंत की प्रथम गीति की तरह कौन दिखाई पड़ रहा था? तो दिवंगत पत्नी, जो उसका दिवंगत पत्नी था वही उसको दिखाई पड़ रहा था।
क्वेश्चन नंबर पाँच है कि नववधु सरोज में कवि को किसकी प्रतिमूर्ति दिखाई पड़ रही थी? तो जो कवि थी ना वह सरोज में अपनी पत्नी का ही मतलब छवि देखता था, लगता था कि मतलब जो उनका मतलब बेटी है उसी में वो अपनी पत्नी की छवि को देखता था। तो स्वर्गीय पत्नी की यहाँ पर हो जाएगा, जो जिसका जो दुनिया में नहीं है उनका मृत्यु हो चुका था। पांच का सही उत्तर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह है कि आकाश बदलकर बना मही पंक्ति में मही शब्द किस ओर संकेत कर रहा है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न के ये हो जाएगा पुत्री सरोज के साकार रूपी की ओर। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है कि वह लता वहीं की पंक्ति में लता प्रतीक है, तो यहाँ पर स्वयं सरोज, यहाँ पर सरोज का प्रतीक यहाँ पर लता है। क्वेश्चन नंबर आठ है कि कवि की पुत्री सरोज ने अपने जीवन की अंतिम सांस किसकी गोद में ली? तो भाई नानी की गोद, यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर इसका सही उत्तर हो जाएगा। पर पाठ अन्य यह पंक्ति में शकुंतला को किस संदर्भ में सरोज से भिन्न बताया है? तो माँ की इच्छा पालने, माँ की इच्छा पालन करते हुए माँ से दूर होना। ऑप्शन नंबर एक हमारा इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस है कि सरोज स्मृति कविता में कवि ने स्वयं को भाग्यहीन क्यों कहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा कि निकट पारिवारिक जनों से बिछोह के कारण, यानी परिवारजन से बिछड़ जा रहे थे। पहले तो उनकी पत्नी का देहांत हो गया, फिर बेटी का भया होके चली गई तो उससे भी उनको पीड़ा हुआ, फिर बाद में उनका भी मृत्यु हो जाता है। तो ये सब के कारण उनका जो बोलता है यहाँ पर बोला जाए उनका जो भाग्य है बहुत ही एकदम बेकार है। तो इसका ऑप्शन नंबर दो इसका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है कि विवाह उपरांत दी जाने वाली मर्यादित व्यवहार की शिक्षा पुत्री सरोज को किसने दी? तो भाई किसने दिया था? तो कभी नहीं दिया था, याद रखिएगा। किसने दिया था? कभी नहीं दिया था। आगे चलिए, सरोज स्मृति किस प्रकार की कविता है? तो ये शोक गीत है जिसमें मतलब जिनका जैसे कि कवि के पत्नी का बेटी का जब मृत्यु हो जाता है तो जो कष्ट है जो दर्द है उस चीज के बारे में बताया गया, इसलिए हमारा शोक गीत है ये वाला। सरोज स्मृति कविता निराला जी के किस काव्य संग्रह में संकलित है? तो भाई ये हमारा राग विराग और अनामिका दोनों में है, ठीक है, राग विराग में भी है और अनामिका में भी है, और वो दोनों इसका सही उत्तर हो जाएगा। सरोज स्मृति कविता किस पर आ, किस पर केंद्रित है? तो दिवंगत पुत्री, ठीक है, पुत्री के ऊपर ये केंद्रित है। सूर्यकांत त्रिपाठी जी की पुत्री का नाम क्या था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सरोज। इसके पुत्री का नाम क्या था? सरोज नाम था। आकाश बदलकर बना मही पंक्ति में मही शब्द की आ, मही शब्द किस ओर संकेत कर रहा है, मैंने आप लोगों को अभी बताया, तो पुत्री सरोज के साकार रूप की ओर ये मतलब संकेत कर रहा है। आकाश बदलकर बना मही पंक्ति में आकाश शब्द किसका प्रतीक है? तो कवि की पत्नी का, ठीक है, कवि की पत्नी का प्रतीक है। माँ की मृत्यु उपरांत सरोज का जीवन किसकी स्नेहमयी गोद में बीता, कौन उसका पालन पोषण किया? तो नानी, ठीक है, जो नानी माँ थी उन्होंने ही किया था। क्वेश्चन उन्नीस की कवि की पुत्री सरोज ने अपने जीवन की अंतिम सांस किसकी गोद में लिया? अभी मैंने आप लोगों को नानी की गोद में, ठीक है। पर पाठ अन्य पंक्ति में शकुंतला को किस संदर्भ में सरोज से भिन्न बताया गया? अभी मैंने आप लोगों को बताया कि माँ की इच्छा पालन करते हुए माँ से दूर होना। अपने पुत्री की मृत्यु का दोष कभी किसे दे रहा है? तो अपने कर्मों को, अपने कर्मों को दे रहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस यहाँ पर क्या है भाई? तो क्वेश्चन नंबर बाईस है हमारे पास कि कवि अपनी दिवंगत पुत्री का तर्पण किस प्रकार करता है? तो अपने सदकर्मों के फल से इसका तर्पण करते हैं। नववधु सरोज में कवि को किसकी प्रतिमूर्ति दिखाई पड़ रही थी? तो वही उसकी पत्नी की, स्वर्गीय पत्नी की।
निम्नलिखित में से क्या सरोज के विवाह की विशेषता नहीं है? तो भाई उसके विवाह में चमक दमक नहीं था, ठीक है, तो चमक दमक यहाँ पर हो जाएगा आंसर। कवि को बसंत की प्रथम गीति की तरह कौन दिखाई पड़ रहा था? तो दिवंगत पत्नी, मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले बताया। तो देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस क्या है कि वह लता वहीं की पंक्ति में लता प्रतीक है। तो लता भाई यहाँ पर किसका प्रतीक है? अभी मैंने आप लोगों को बताया कि सरोज का, यानी लता किसका प्रतीक है? सरोज का प्रतीक है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए क्या है कि विवाह उपरांत दी जाने वाली मर्यादित व्यवहार की शिक्षा पुत्री सरोज को किसने दी? अभी बताया कि कवि ने दिया था, कवि हो जाएगा इसका हमारा सही आंसर। कवि ने स्वयं को भाग्यहीन क्यों कहा? तो निकट पारिवारिक जनों से बिछोह के कारण, ये भी मैंने आप लोगों को अभी बताया। कुछ कुछ क्वेश्चन रिपीट हो गया, अगर कोई नहीं चले आपका रिवीजन हो जा रहा है। सरोज स्मृति के अनुसार कवि की जीवन कथा कैसी रही है? तो दुखमय, बहुत ही कष्टदायक था। क्वेश्चन नंबर तीस, कवि के जीवन का सहारा कौन रहा है? तो पुत्री, जो पुत्री सरोज थी वही उनके जीवन का सहारा रहा। फिर ये मौन एक संगीत भरा पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो भाई इसमें विरोधाभास अलंकार है। भर जलद धरा को जयूं अपार पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें उत्प्रेक्षा अलंकार है। पुष्प सेज में कौन सा अलंकार है? तो इसमें हमारा रूपक अलंकार है, ठीक है। इसके बाद देखिए अगला प्रश्न क्वेश्चन चौंतीस क्या है कि हो भ्रष्ट शीत के से शतदल पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसमें उपमा अलंकार है। सरोज स्मृति कविता का प्रमुख रस क्या है? श्रृंगार भी है, करुण भी है, वात्सल्य भी है, ये सभी हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर बिल्कुल हमारा सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं, अगले चैप्टर को बढ़ते हैं, अगला चैप्टर देख लेते हैं। अगला चैप्टर देखिए, अब हम लोग यहाँ पर बात करते हैं यह दीप अकेला और मैंने देखा एक बूंद, ये सब जो चैप्टर भाई इस सब के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके कवि का नाम है अज्ञेय, ठीक है, जिसको हम लोग पूरा बोलते हैं सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, ठीक है, ये बोलेंगे। चलिए अब हम लोग इसके क्वेश्चन को देख लेते हैं फटाफट। देखिए पहला जो क्वेश्चन है क्या है कि यह दीप, यह दीप अकेला कविता के कवि कौन है? तो इसके कवि का नाम है भाई अज्ञेय, ठीक है, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय हो जाएगा इसका हमारा सही उत्तर। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर दो क्या है कि अज्ञेय का मूल नाम क्या है? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन हो जाएगा। अज्ञेय का जो जन्म तथा मृत्यु जो हुआ है उसका क्रम क्या है बताना है। तो उसका जन्म हुआ था उन्नीस सौ ग्यारह को, मृत्यु हुआ था उन्नीस सौ सतासी को, नोट डाउन करिए। लेखक के दिए गए जन्म स्थान का उचित चयन करें तो कुशीनगर में इनका जन्म हुआ था जो कि उत्तर प्रदेश में है। जो एक जगह टिक कर नहीं रहता उसके लिए उचित शब्द का चयन करें तो उसको यायावर भी बोला जाता है, घुमक्कड़ भी बोला जाता है और खानाबदोश भी बोला जाता है, इसलिए उपरोक्त सभी यहाँ पर बिल्कुल हमारा सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि अज्ञेय द्वारा स्थापित किए गए साप्ताहिक समाचार पत्र का नाम क्या है? तो इसका नाम था दिनमान। क्या नाम था भाई? दिनमान नाम था। अज्ञेय की रचना त्रिशंकु किस विधा की है? तो ये निबंध की है, निबंध याद रखिएगा। कविता में कवि ने दीप किसे कहा है? तो आदमी को, आदमी को दीप कहा गया है। स्नेह का उचित विकल्प होगा तेल या प्रेम, जो भी बोलिए। देखिए तेल मतलब तेल और प्रेम दोनों का मतलब ही स्नेह होता है, ठीक है, याद रखिए। तेल बोला जाए चाहे प्रेम बोला जाए कोई दिक्कत नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन दस से किस संविधा के लिए दिए गए विकल्पों में उचित विकल्प का चयन करें, इसका मतलब हो जाएगा हवन सामग्री। क्या हो जाएगा? हवन सामग्री हो जाएगा।
कवि ने दीप को स्नेह भरा गर्व भरा क्यों कहा है? तो इसका हो जाएगा व्यक्ति के अहम भाव के कारण, व्यक्ति का जो अहम भाव है उसी के कारण। गीत की सार्थकता किससे जुड़ी है? तो गायन से, गायन से गीत की सार्थकता जुड़ी है। क्वेश्चन नंबर तेरह किया दीप अकेला कविता में कवि ने दीप किसे कहा है? तो आदमी को यहाँ पर दीप कहा गया है। दीप पंक्ति को दो, दीप पंक्ति को दे दो, ये कवि का क्या तात्पर्य है? इसका मतलब व्यक्ति के समूह में शामिल करना ये हो जाएगा। कवि ने दीप को स्नेह भरा गर्व भरा क्यों कहा है? तो व्यक्ति के अहम भाव के कारण ये बोला गया है। गीत की सार्थकता किससे जुड़ी है? यह भी मैंने आप लोगों को बताया कि गायन से। अब इसके बाद जो हमारा अगला चैप्टर मैंने देखा एक बूंद, इसके बारे में बात करते हैं। मैंने देखा एक बूंद कविता के कवि का नाम, तो भाई अज्ञेय हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। एक बूंद का संबंध कविता में किससे बताया गया है? तो क्षण भंगुरता से हो जाएगा, ठीक है, क्षण भंगुरता इसका सही उत्तर हो जाएगा। कवि ने जीवन को कैसा माना है? तो यहाँ पर माना गया है नश्वर, क्योंकि भाई जिसका जन्म हुआ वो मरेगा ही। एक बूंद किसका प्रतीक है? तो मनुष्य का प्रतीक है। सागर से कवि का क्या आशय है? तो सागर मतलब विराट हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अज्ञेय की रचना त्रिशंकु किस विद्या की, किस, किस विधा की रचना है? तो ये निबंध हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर भाई तो आज जो हमारा वीडियो रहेगा यहीं तक रहता है, और आगे मैं आप लोगों को जो भी चीज़ बच जाता है एक करके फटाफट करा दूंगा। और मैंने आप लोगों को अभी तक जितना भी वीडियो दिया है ना, हर एक वीडियो को देखिए। अगर वीडियो आपको नहीं मिल रहा है तो आप लोग क्या करिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, वहाँ पर आप लोगों को प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, वहाँ पर जाकर आप लोग हर एक वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।